ठ्राट्शार प्रेम कहानी तो उसके दिल में एक अजीब सी हलचल हुई उसने सोचा यह लड़की कितनी खुबसूरत है सिता भी रमेश के मधुर सुरों में खोई हुई थी उसका संगीत सुनकर उसे एक अनोखी खुशी मिलती थी समय बीटने लगा और उनकी दोस्ती गहरी होती गई वे अकसर एक साथ समय बिताते, साहित्य और संगीत पर चर्चा करते एक दिन रमेश ने सिता के लिए एक विशेश गीत गाया वह गीत प्रेम और आत्मियता के बारे में था सिता उसकी आवाज में गहराई से प्रभावित हुई उसने कहा, तुम्हारा संगीत मुझे छू जाता है इससे रमेश ने अपने दिल की बात कहने का साहस जुटाया सिता, उसने कहा, मैं तुमसे प्यार करता हूँ तुम मेरे लिए बहुत खास हो सिता थोड़ी चौकी, लेकिन उसने भी अपने भावनाओं को व्यक्त किया मैं भी तुमसे प्यार करती हूँ रमेश लेकिन क्या हमारा प्रेम हमारे जीवन को बदल देगा हमारे परिवार और समाज का क्या होगा रमेश ने उसकी चिंद्राओं को समझा लेकिन कहा, हमें अपने प्रेम को सच करने का प्रयास करना चाहिए अगर हम साथ हैं, तो कुछ भी हमें रोक नहीं सकता इस निर्णय के बाद उन्होंने भविश्य की योजनाय बनानी शुरू की उन्होंने अपने परिवारों से अपने प्रेम के बारे में बात करने का निर्णय लिया कुछ परिवार वाले उनकी बात से सहमत हुए जबकि कुछ ने विरोध किया लेकिन उनके प्रेम में विश्वास मजबूत था कुछ समय बाद सिता और रमेश ने शादी करने का निर्णय लिया यह निर्णय उनके जीवन का नया अध्याय लेकर आया शादी की तैयारियों ने सब कुछ बदल दिया गाम के लोग उनकी प्रेम कहानी के बारे में चर्चा करने लगे कुछ ने समर्थन किया, कुछ ने आलोचना की लेकिन सिता और रमेश ने एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ा शादी के दिन उनकी आँखों में खुशी के आंसू थे उन्होंने एक दूसरे के सामने प्रेम और विश्वास की प्रतिग्या की हम हमेशा एक साथ रहेंगे, सुख दुख में सिता और रमेश की प्रेम कहानी गाउं में प्रेरणा बन गई उनका प्रेम सभी को एकता और साहस का पाठ पढ़ाने लगा उन्होंने हर चुनौती का सामना एक दूसरे के साथ किया सिता और रमेश ने अपने साथ बिताए हर पल को संजोया और अपने प्रेम की चमक को हमेशा बनाए रखा